क्वेश्चन नंबर नाइन में इंटीग्रेट करना है वन बाई थ्री से वन और ए एक्स है तो एक्स की जगह पर x cube by x x cube by x square लिखेंगे minus x cube whole power one by three और x power four d x. तो यहाँ पे वन बाई थ्री और one x cube x cube common ले लेंगे तो उसे पावर वन बाई थ्री है तो खाली एक्स बचेगा। तो यहाँ पे one by x square minus one power one by three by x पे पावर फोर डी एक्स। तो ये एक्स क्यू कैंसिल होने के बाद बचा वन बाई थ्री से वन तक one by x square minus one पे power one by three by x cube d x, है ना। अभी रहा इसमें देखेंगे क्या one by x cube minus one को टी मान लेते हैं, one by x square minus one को टी माना तो इसका differential minus two by x cube और d x equal to d t होगा। और यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे कि वन बाई थ्री से वन तक जो हमने वैल्यू पुट किया ये एक्स की वैल्यू छोड़ देते हैं, तो यहाँ पर टी सब्सटीट्यूट कर देंगे वन बाई थ्री और एक्स क्यू के जगह पर कैंसिल नहीं हो रहा तो एक्स डी एक्स की जगह पर लिखेंगे x cube d t by minus two, तो ये कैंसिल हो गया तो माइनस वन बाई टू बाहर हो जाएगा। और ये एक्स की वैल्यू है, हमेशा ये ध्यान रखेंगे इंटीग्रेशन करते समय। तो टी पर ये माइनस वन बाई टू इसका इंटीग्रेशन हो जाएगा टी पे पावर फोर बाई थ्री और बाई फोर बाई थ्री, तो यहाँ पर थ्री बाई फोर हम बाहर लिख लेते हैं और वैल्यू पुट कर देंगे वन बाई थ्री से वन तक का। तो ये टी की वैल्यू नहीं है, एक्स की वैल्यू है, तो टी की जगह पर पहले हमें एक्स के फॉर्मेट में लिखना पड़ेगा। तो one by two minus one by two into three, तो माइनस थ्री बाई एट लिखेंगे। अब टी टी की जगह पर लिखेंगे कितना, one by x square minus one और उस पर पावर ए वन बाई थ्री से वन तक लिमिट पुट कर लेंगे और उसके पावर वो है फोर बाई थ्री है ये, तो minus three by eight x के जगह पर वन पुट कर देंगे तो वन बाई वन हुई तो जीरो बन जाएगा, माइनस एक्स के जगह पर वन बाई थ्री तो यहाँ पर वन बाई थ्री पुट करना तो ऊपर चला जाएगा तो नाइन होगा, नाइन माइनस वन पे पावर फोर बाई थ्री। अब यहाँ पर रिजल्ट आ गया minus three by eight, minus minus plus हो गया और एट एट को लिख सकते हैं टू का होल क्यूब पे पावर फोर बाई थ्री, तो थ्री कैंसिल हो गया, टू पे पावर फोर एट बन जाएगा, टू पे पावर फोर सिक्सटीन हो जाएगा, three by eight into sixteen, तो यहाँ पर माइनस सिक्स आंसर हो जाएगा, ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा।